हेलो एवरीवन, मैं munendra sir swami vivekanand institute से। आज हम बात करेंगे क्यूब रूट्स ऑफ यूनिटी। इसके अंदर आपको कुछ सवाल हैं जो दे रखे हैं। मैं आपको बताता हूं कि क्यूब रूट ऑफ यूनिटी होती क्या है। यानी कोई भी जो वैल्यू है उसका क्यूब रूट करें तो उसकी वैल्यू कितनी आती है, वन है। यानी x cube equals to one है। तो इसको अगर मैं इधर लेके आऊँगा तो कितना हो गया, जीरो। अब आपको पता है कोई भी पॉलिनोमियल है उसके अंदर जितनी पावर है उसके उतने ही रूट होते हैं, यानी जीरोज होते हैं। अब वो जो जीरोज हैं रियल नंबर भी हो सकते हैं और कॉम्प्लेक्स नंबर भी। तो ध्यान से देखें, जब मैं इसको सॉल्व करूंगा तो आपको पता है a cube minus b cube जो है इसका फॉर्मूला क्या होता है, तो इसका फॉर्मूला होता है ए माइनस बी, ए का square plus a b plus b का स्क्वायर। तो ध्यान से देखें, ये मेरे पास उसी फॉर्मेट में है। तो ये x की जगह पर कितना है, a है, और a की जगह पर b है। तो क्या आ जाएगा, मैं इसको लिख सकता हूं x क्यूब माइनस वन है, इसको लिख सकता हूं x माइनस वन, x का square one into x plus one का स्क्वायर। तो ये क्या बनेगा, ये बन जाएगा आपका x माइनस वन और ये हो जाएगा x square plus x plus one. इसको जब मैं जीरो के इक्वल करूंगा और इसको जीरो के इक्वल करूंगा तो यहाँ से x इक्वल टू वन एक रूट आ जाएगा। और यहाँ से जब मैं x की वैल्यू निकालूंगा बाई क्वाड्रेटिक इक्वेशन वाला जो है ये फॉर्मूला होता है आपका माइनस का b plus minus b square minus four a c upon two a. इसको जब सॉल्व करेंगे इस फॉर्मेट में तो मेरे पास x की दो वैल्यू आएंगी। तो ये आएगा आपका माइनस का वन प्लस रूट के अंदर थ्री अपॉन टू, और एक जो वैल्यू है वो आएगी माइनस का वन माइनस, यहाँ आयोटा भी आता है इसलिए ये कॉम्प्लेक्स नंबर वाले चैप्टर में रखा गया है। तो ये मेरे पास दो वैल्यू आई, माइनस का one plus iota root three upon two और माइनस। अब देखो अगर मैं इसको ओमेगा मानता हूँ तो जैसे ही मैं इसका स्क्वायर करूंगा तो मेरे पास यही मिलेगा। यानी अगर मैं क्यूब रूट ऑफ यूनिटी में ओमेगा लेता हूं, एक्स की जगह पर पुट करता हूं, तो मेरे पास ओमेगा की वैल्यू अगर ये है तो मेरे पास ये ओमेगा स्क्वायर की वैल्यू होगी, और कोई ज़रूरी नहीं है कि ये ही हो। अगर मैं इसको ओमेगा लेता हूं तो ये मेरे पास ओमेगा स्क्वायर बन जाएगा। तो हमारे पास यहाँ से दो प्रॉपर्टी निकलती हैं। पहली कि कोई भी क्यूब रूट है उसमें ओमेगा क्यूब की वैल्यू वन होती है और one plus omega plus omega square इसकी वैल्यू आपको जीरो होती है। क्यों होती है? क्योंकि आपको पता है ये कोई भी जो रूट है वो उसको क्या करेंगे, सेटिस्फाई करेंगे। तो जैसे ही मैं यहाँ रखूंगा तो मेरे पास ये omega square plus omega plus one, इसका मतलब इसको पलट के लिखेंगे तो one plus omega plus omega square आ जाएगा, इसकी वैल्यू जीरो के इक्वल हो जाएगी। ठीक है, चलिए अब हम इसको सॉल्व करते हैं।
तो आपको सिर्फ यही प्रॉपर्टी याद रखनी है कि मेरे पास ओमेगा क्यूब की वैल्यू वन होती है और दूसरी है one plus omega plus omega square, इसकी वैल्यू हमारे पास जीरो होती है। तो ये जो क्वेश्चन दे रखा है उसमें आप ध्यान से देखें तो हमारे पास ओमेगा जो है वो ए बी सी के साथ कॉन्जुगेट है, यानी इन दोनों को हमारे पास मल्टीप्लाई के फॉर्मेट में दे रखा है। तो A plus B omega plus C omega square upon B plus C omega plus A omega square plus A plus B omega plus C omega square upon C plus A omega plus B omega square. अब ध्यान से देखो, इसमें जो दे रखा है उसमें ऊपर वाला पार्ट दोनों में कॉमन है, तो इसको बाहर ले लो, तो A plus B omega plus C omega square. तो जैसे ही मैं इसको बाहर लूंगा तो अंदर बचेगा आपका B plus C omega plus A omega square, और यहां भी यही है one upon C plus A omega plus B omega square. अब देखो इसको क्या है, मैं सॉल्व करके बता रहा हूं, लेकिन आपको जब भी कभी ऐसा क्वेश्चन दिखे ध्यान से देखें, कोई भी ए बी सी या एक्स वाई जेड जिनका रोटेशन एक ही डायरेक्शन में हो, कहने का मतलब ये है ए के बाद बी आ रहा हो, बी के बाद सी आ रहा हो, फिर सी के बाद वापस ए आ रहा हो, जब ऐसा रोटेशन हो तो इनको सॉल्व करने की जरूरत नहीं है, इनकी वैल्यू हमेशा वन आएगी। ठीक है, इसकी वैल्यू वन क्यों आएगी, क्योंकि आपको पता है, आपने ये उसमें पढ़ा होगा जब हम वेक्टर पढ़ते हैं तो देखो ए के बी का क्रॉस करने के बाद सी आता है, बी के सी के बाद ए आता है, और सी और ए का करेंगे तो ए आएगा। तो इसमें ध्यान से देखो ए बी और सी, पहले ए है इसमें ओमेगा नहीं है, दूसरे वाले में देखो बी में नहीं है सी में है, तो ये रोटेशन चल रहा है A B C, B C A और सी ए बी। जब ये रोटेशन एक ही डायरेक्शन में हो तो उस केस में इसकी वैल्यू वन आती है। चलिए मैं अब आपको इसको सॉल्व करके बताता हूं कि इसका वन जो आंसर है वो कैसे आया। तो देखो इसका ले लो एलसीएम, तो एलसीएम जब मैं लूंगा तो ये तो इधर मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो C plus A omega plus B omega square, ये इधर मल्टीप्लाई हो जाएगा B plus C omega plus A omega square, और नीचे बच जाएगा आपका B plus C omega plus A omega square, और ये आ जाएगा आपका C plus A omega plus B omega square. ठीक है, अब देखो यहां से ओमेगा वाली टर्म एक साथ ले लो, तो ए और सी ले लो और ए और ओमेगा ले लो, तो क्या हो जाएगा, ये सी और बी एक साथ आएंगे तो बी प्लस सी को एक साथ लिख लो, ऐसे यहां से ए और सी को एक साथ लिख लो, ओमेगा बाहर, अब यहाँ से ओमेगा स्क्वायर कॉमन ले लो तो यहाँ बचेगा ए प्लस बी, ऊपर वाली वैल्यू का ये है। जैसे ही मैं नीचे मल्टीप्लाई करूंगा तो ये क्या बनेगा, बी का सी से साथ करूंगा तो B C, C square omega, A C omega square. अब आ जाओ ए ओमेगा के साथ करेंगे तो ए बी ओमेगा, ये आ जाएगा आपका ए सी ओमेगा और ओमेगा, ओमेगा स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। अब देखो इसका इससे करेंगे तो ए और ए स्क्वायर हो जाएगा और ओमेगा स्क्वायर और ओमेगा, ये ओमेगा क्यू हो जाएगा आपका। आगे देखो बी से जब करेंगे ये हो जाएगा आपका बी और B square omega square, B और सी ओमेगा और ओमेगा स्क्वायर की वैल्यू ओमेगा क्यूब हो जाएगी और यहाँ से ये हो जाएगा आपका ए बी ओमेगा स्क्वायर और ओमेगा स्क्वायर ओमेगा फोर हो जाएगा। और बाहर हमारा कितना चल रहा है, A plus B omega plus C omega square. अब ध्यान से देखो, आपको ये टर्म अपने आप सब अंदर मिल जाएंगी। जैसे ही मैं ए का इसमें मल्टीप्लाई करूंगा तो यहां मिलेगा ए बी और ए सी। चेक करो आपको ए बी और ए सी मिल रहा है क्या, बिल्कुल मिल रहा है। तो देखो ए इंटू बी करूंगा तो ए बी है, तो मेरे पास यहां से ओमेगा क्यूब जो है इसकी वैल्यू आएगी वन, तो यहां से एक तो ये ओमेगा स्क्वायर देगा, यहां से ओमेगा फोर को हटाऊंगा तो ये ओमेगा देगा, ये हो जाएगा मेरे पास ओनली वन, तो ये खाली बी सी मिलेगा। तो देखो बी सी मिलेगा, इसका मतलब मेरे पास ये सारी टर्म आपस में मिल जाएंगी। तो मल्टीप्लाई जब करेंगे तो हमारे पास जब ये सब वैल्यू ऊपर जो हैं वही नीचे हैं तो आपस में कट जाएंगी, इसकी वैल्यू वन आ जाएगी, ठीक है। तो सॉल्व करेंगे तो काफ़ी लेंदी होगा, इसलिए मैंने आपको डायरेक्ट बता दिया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हमारे पास दे रखा है the value of root three plus iota की power n plus root three minus iota की पावर एन, इसको हमें सॉल्व करना है। अब देखो रूट थ्री प्लस आयोटा और इसकी वैल्यू है n plus root three minus iota इसकी वैल्यू है एन। तो सबसे पहले हमें ये देखना है कि ये जो फॉर्मेट है वो किस में है, ये सिर्फ कॉम्प्लेक्स फॉर्म में है। अब मैं इसकी पोलर फॉर्म निकालता हूं, तो आपको पता है अगर मैं इसको जेड वन ले लूं तो इसकी पोलर फॉर्म देखो क्या आएगी। यहां से सबसे पहले निकालो आर, आर होता है इन दोनों का स्क्वायर, तो थ्री का स्क्वायर और वन का स्क्वायर और इसके बाद रूट, तो कितना आ जाएगा, ये हो जाएगा three plus one four, four का कितना हो गया टू, तो आर की वैल्यू आ गई टू। अब देखते हैं एंगल, एंगल हमारे पास ये दोनों पॉजिटिव हैं, इसका मतलब ये आ जाएगा आपका tan inverse B upon A, यानी बी की वैल्यू मेरे पास आयोटा का कॉफिशिएंट वन है और यहाँ पर रूट थ्री है, और one upon root three tan में किसकी वैल्यू होती है, ये होती है आपकी थर्टी डिग्री, मतलब पाई अपॉन सिक्स। इसको वन ले लो तो इसको मैं लिख सकता हूं Z one equals to R one ये हो जाएगा आपका ई की पावर आयोटा थीटा वन। तो आर वन देखो कितना है टू और ये कितना है ई की पावर आयोटा कितना है पाई बाई सिक्स, ठीक है। तो ये बन गया आपका Z one equation one. Z two देखो ये हो जाएगा आपका कितना, सिमिलरली ऐसे ही निकालेंगे तो आपके पास रूट थ्री माइनस आयोटा है। अब आप देखो इसके अकॉर्डिंग ये वाली जो वैल्यू है उसमें रियल पार्ट तो पॉजिटिव है, मतलब एक्स एक्सिस प्लस में है और वाई नेगेटिव है, इसका मतलब फोर्थ में आ गए, और फोर्थ में थीटा हमें कितना होता है नेगेटिव में, तो minus tan inverse B upon A, B का कोफिशिएंट वन और ये आ जाएगा रूट थ्री, तो इसकी वैल्यू आ गई माइनस के pi upon six thirty degree. तो यहाँ से आ जाएगा जेड टू इक्वल्स टू, और आर टू पता है आपको वही आएगा क्योंकि प्लस माइनस से एम्पलीट्यूड और उसमें मॉडुलस जब निकालेंगे तो सिर्फ थोड़ा बहुत फर्क आता है, तो ये हो जाएगा आपका टू ई की पावर आयोटा और थीटा टू की वैल्यू है मेरे पास पाई बाई सिक्स। अब देखो इन दोनों के ऊपर क्या लगा है, पावर लगी है एन। जब आपको पता है कि किसी भी नंबर के ऊपर जितनी पावर लगी है वो ई के साथ डायरेक्ट मल्टीप्लाई में आ जाएगी, तो इसको लिख लूंगा टू ई की पावर आयोटा पाई अपॉन सिक्स और इसके ऊपर पावर एन, इसको जेड ले लो, डायरेक्ट ऐड कर देते हैं, क्या आ जाएगा प्लस ये हो जाएगा आपका टू ई की power minus iota pi upon six और इसके ऊपर पावर एन। तो देखो क्या बनेगा, यहां से टू की पावर एन आएगा, ये हो जाएगा आपका ई की पावर आयोटा, ये हो जाएगा कितना पाई एन अपॉन सिक्स और ये हो जाएगा आपका प्लस टू की पावर एन ई की power minus iota pi n upon six. तो ध्यान से देखो इस सब में से टू की पावर एन कॉमन ले लो, ये जो ई की पावर आयोटा पाई एन है तो आपको पता है ई की पावर आयोटा थीटा है, इसको लिखते हैं cos theta plus iota sine theta. ये हो जाएगा आपका cos theta plus iota sine theta. तो ध्यान से देखो जब मेरे पास यहां पर कितना है प्लस का पाई एन अपॉन सिक्स, तो ये देखो क्या बनेगा, ये बन जाएगा मेरे पास कॉस, यहां कर देता हूं मैं, ये हो जाएगा आपका cos iota pi n upon six plus iota sine pi n upon six. ये तो पहले वाले का पार्ट हो गया। दूसरे वाले में देखो सिमिलर यही हो जाएगा cos iota pi n upon six और आगे माइनस साइन और आयोटा साइन माइनस का पाई एन अपॉन सिक्स, ठीक है। अब देखो इसके अंदर जो कॉस है उसमें आयोटा नहीं आएगा, वन सेकेंड, सिर्फ एंगल आएगा।
तो ये है आपका cos pi n upon six iota sine pi n upon six और ये हो जाएगा कॉस माइनस का पाई एन अपॉन सिक्स और प्लस आयोटा साइन माइनस का पाई एन अपॉन सिक्स। अब ध्यान से देखो, कॉस में से माइनस साइन बाहर नहीं आता है, सिर्फ और सिर्फ किसमें से आता है, कॉस के अंदर, वो साइन के अंदर से आता है, कॉस में से नहीं आएगा। तो इसमें से माइनस साइन बाहर नहीं आएगा, ये ऐसा कि ऐसा ही रहेगा। तो cos pi n upon six और ये आ जाएगा माइनस का आयोटा साइन माइनस का पाई एन जो था वो अब बाहर साइन आने की वजह से पाई एन अपॉन सिक्स, ये दोनों कट गए। तो क्या बचा, ये हो गया आपका टू, सॉरी ये साइन वाला कट जाएगा, कॉस वाला रह जाएगा, तो ये हो जाएगा two cos pi n upon six. ये उस पूरे की वैल्यू आ गई जो हमारे पास इस फॉर्मेट में दे रखा है। तो यहाँ क्या बचा, ये हो गया आपका two cos pi n upon six. अब देखो टू जब बाहर निकलेगा तो टू के ऊपर पावर एन है और इसके ऊपर वन है, जब कोई भी पावर नहीं है इसका मतलब वन है, तो ये हो जाएगा टू एन प्लस वन और cos n pi upon six. तो इसका आंसर आ जाएगा टू की पावर एन प्लस वन और cos n pi upon six. तो ये आपका सी ऑप्शन करेक्ट है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखो। इसमें बोला है if omega is the cube root of unity और एन की वैल्यू दे रखी है हमें कितनी, थ्री के प्लस टू, और क्वेश्चन में पूछा है कि ओमेगा की पावर एन प्लस ओमेगा की पावर टू एन, इसकी वैल्यू क्या होगी। तो आपको पता है कि हमारे पास जो ओमेगा है उसके ऊपर पावर एन है, इसकी वैल्यू जो है कितनी है, थ्री के प्लस टू है। यहाँ से ओमेगा के ऊपर कितना है, टू थ्री के प्लस टू। इसको सेपरेट कर लो, ओमेगा के ऊपर पावर थ्री के लगाओ इंटू ओमेगा के ऊपर टू। यहाँ से जब मैं इसको मल्टीप्लाई करूंगा तो ओमेगा के ऊपर आ जाएगी पावर सिक्स के और ये हो जाएगा ओमेगा की पावर फोर। अब ध्यान से देखो, हमें पता है कि because omega Q की जो वैल्यू है वो होती है वन और के जो है कोई भी नंबर हो सकता है इंटीजर, तो कोई दिक्कत नहीं है। अब यहाँ थ्री के ऊपर वन का मल्टीप्लाई करूं, टू का करूं, उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। यानी ओमेगा का जो के का मल्टीपल है थ्री का, उसकी वैल्यू ऑलवेज वन रहेगी। तो ओमेगा की पावर जो थ्री के है इसकी वैल्यू कितनी आएगी, वन, और ऐसे सिक्स के है इसकी वैल्यू भी कितनी आएगी, वन आएगी। तो वन इंटू ओमेगा स्क्वायर ये हो जाएगा आपका one into omega four. One का मल्टीप्लाई करेंगे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ओमेगा स्क्वायर रहेगा। अब ओमेगा फोर जो है इसको मैं लिख सकता हूँ ओमेगा क्यूब इंटू ओमेगा, तो यहाँ से ओमेगा क्यूब की वैल्यू वन होती है तो क्या आ जाएगा ओमेगा स्क्वायर और वन इंटू ओमेगा ओमेगा। अब देखो हमें पता है one plus omega plus omega square zero होता है, तो इसकी वैल्यू कितनी आ जाएगी, तो इसकी वैल्यू आ जाएगी आपके पास ओमेगा और ओमेगा स्क्वायर जो है माइनस वन के इक्वल हो जाएगा, तो इसका आंसर आ जाएगा माइनस का वन। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर, अच्छा ये जो क्वेश्चन है ये क्वेश्चन थ्री है, ये थोड़ी टाइपिंग एरर है तो क्वेश्चन नंबर थ्री है। क्वेश्चन नंबर फोर देखो, क्वेश्चन नंबर फोर में बोला है वन प्लस ओमेगा और one plus omega square, one plus omega की पावर फोर, ऐसे ही जा रहे हैं। जब इनका मल्टीप्लाई हो रहा है तो ये इवन नंबर है, टू एन का मतलब क्या है, इवन ऑर्डर में, मतलब ये जो पूरा एक ब्रैकेट है ऐसे पेयर होंगे, यानी वन प्लस ओमेगा है तो ओमेगा स्क्वायर के साथ है, ओमेगा फोर है तो वन प्लस ओमेगा एट है। देखो यानी ये जो भी है वो पेयर के फॉर्म में है। तो आपको पता है कि one plus omega plus omega square equal to होता है जीरो, तो यहां से जब मैं वन प्लस ओमेगा की वैल्यू निकालूंगा तो कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा माइनस का ओमेगा स्क्वायर, और यहां से वन प्लस ओमेगा स्क्वायर निकालूंगा तो कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा माइनस का ओमेगा। तो देखो क्या हो जाएगा, इसकी जगह पर मैं वैल्यू कितनी पुट कर दूंगा, ये होगा माइनस का ओमेगा स्क्वायर, और यहां पर कितनी पुट कर दूंगा, ओमेगा। अब ये ऐसे ही चलता रहेगा, यहां पर माइनस का ओमेगा और यहां पर ओमेगा। ये वैल्यू जो है वो कितने हैं, टू एन का मतलब यही है कि ये जो सारी टर्म थी वो इवन में है, मतलब ये पेयर के फॉर्म में है। तो इसका जो आंसर आएगा, ऐसे ही इनका आंसर जो आएगा उनका आपस में प्रोडक्ट करना है। तो आपको पता है माइनस माइनस प्लस हो जाएगा और ओमेगा स्क्वायर और ओमेगा कितना हो गया, ओमेगा क्यूब, और आपको पता है ओमेगा क्यूब की वैल्यू होती है वन, तो ये वाली value one, next one one. अब ये कितनी भी टाइम मल्टीप्लाई कर दो, वन का मल्टीप्लाई करेंगे तो वन का मल्टीप्लाई ऑलवेज वन ही आएगा। ठीक है, तो इसका आंसर हो गया डी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका। अच्छा ये देखो, मैंने आपको याद हो तो आपको बताया था कि ओमेगा जो क्यूब है उसकी वैल्यू होती है हमारे पास वन, और जो ओमेगा और ओमेगा स्क्वायर थे उसमें से कोई सी भी वैल्यू ले लो कोई फर्क नहीं पड़ेगा। अगर मैंने इसको ओमेगा लिया है तो ओमेगा स्क्वायर जो है वो हो जाएगा बीच में माइनस साइन, और कुछ नहीं होगा। अगर मैंने इसको ओमेगा स्क्वायर लिया है तो ये फिर मुझे ओमेगा लेना पड़ेगा, क्योंकि जैसे ही मैं इसका स्क्वायर करूंगा मुझे वापस यही मिल जाएगा। ठीक है, तो कोई सी भी वैल्यू ले लो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, चाहे ओमेगा स्क्वायर पहले को ले लो या दूसरे को ले लो, ठीक है, तो मैंने ऊपर वाले को ओमेगा ले लिया, नीचे वाले को ओमेगा स्क्वायर। तो देखो यहाँ पर कितना है, इसकी जगह पे मैं रख दूंगा ओमेगा, यहाँ माइनस है ओमेगा स्क्वायर, यहाँ पर ओमेगा और यहाँ पर ओमेगा स्क्वायर। ध्यान से देखो तो ये सारे के सारे जो है, एक बार ओमेगा है तो दूसरी बार ओमेगा स्क्वायर है, तो आगे पीछे करोगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, किसी को भी ले लो, सब एक जैसे ही है। तो देखो ओमेगा के ऊपर पावर कितनी है, सिक्स, ओमेगा जो स्क्वायर है इसके ऊपर भी पावर कितनी है, सिक्स। यहाँ पर देखो ये ओमेगा है, इसके ऊपर कितनी पावर है, फाइव, और ये जो ओमेगा स्क्वायर है इसके ऊपर पावर है फाइव। तो क्या हो जाएगा, आपको पता है कि ओमेगा स्क्वायर, वो ओमेगा जो सिक्स है उसके जब स्क्वायर के साथ करेंगे तो ये ट्वेल्व हो जाएगा, ये ओमेगा फाइव हो जाएगा और ये ओमेगा टेन हो जाएगा। अब ओमेगा के ऊपर पावर थ्री की वैल्यू ऑलवेज वन होती है, तो अब ये थ्री का जो भी मल्टीपल होगा, यानी ओमेगा की पावर थ्री, ओमेगा की पावर सिक्स, ओमेगा की पावर नाइन, ट्वेल्व, इनकी वैल्यू ऑलवेज वन रहेगी। तो इसकी वैल्यू वन, इसकी वैल्यू वन। ओमेगा फाइव को क्या लिख सकते हैं, इसको लिख सकते हैं omega cube into omega square. Omega ten को ऐसा लिखो जो थ्री के मल्टीपल में हो, तो ओमेगा टेन को लिख सकता हूं ओमेगा नाइन इंटू ओमेगा। देखो इसकी वैल्यू वन हो जाएगी, इसकी वैल्यू भी वन हो जाएगी, तो हमारे पास बचेगा, स्टार्टिंग में है मेरे पास वन प्लस वन, यहाँ बचा आपका ओमेगा स्क्वायर और यहाँ बचेगा आपका ओमेगा। तो आपको पता है one plus omega square plus omega, इसकी वैल्यू जीरो होती है और वन प्लस जीरो को ऐड करेंगे तो वन आएगा, तो इसका आंसर आ जाएगा आपका ए। ठीक है, कोई प्रॉब्लम? चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you so much.